हेलो, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Super Stitching में। तो आज के इस vedio में मैं आपको बोट नेक की कटिंग और स्टिचिंग दोनों बताऊंगी और साथ में Princess cut भी। तो ये हमारा अस्तर का कपड़ा है और एक मेन कपड़ा है। तो सबसे पहले हम अस्तर के कपड़े पर निशान लगाएंगे। तो यहाँ मैंने एक लाइन ड्रा कर लिया है कपड़े को सीधे करने के लिए और हमारी पूरी लंबाई होगी चौदह इंच, एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। तो पंद्रह इंच पे एक निशान लगा लेंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे पंद्रह इंच लगा के। और हमारा शोल्डर है सात इंच, सात इंच पे निशान लगा देंगे। आर्म होल भी सात इंच है, तो सात इंच पे निशान लगा के इस लाइन को सीधा कर लेंगे। और चेस्ट है अड़तीस इंच, तो अड़तीस इंच का हम साढ़े नौ पे एक निशान लगा लेंगे। अड़तीस का चौथा हिस्सा साढ़े नौ हुआ तो साढ़े नौ इंच पे एक निशान लगा लेंगे। और कमर के लिए आठ इंच पे निशान लगा लेंगे, एक इंच एक्स्ट्रा डॉट के लिए। तो यहाँ इस निशान को सीधा कर लेंगे। अभी यहाँ हम बैक पार्ट की ये कटिंग कर रहे हैं। अभी हम इस इसी को रख के फ्रंट पार्ट की भी कटिंग कर लेंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। और एक इंच का निशान लगा के राउंड शेप दे देंगे आर्म होल के लिए, जैसा आप देख रहे हैं। और अब हम इसे कट कर लेंगे। ये हमारा बैक पार्ट है। अब इसी पार्ट को रख के फ्रंट पार्ट की भी कटिंग कर लेंगे। और यहाँ नेक की चौड़ाई होगी चार इंच। आप अपने अनुसार चार या साढ़े चार इंच रख सकते हैं। अब इस पार्ट को हम रख के फ्रंट पार्ट की भी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ मैंने इस पार्ट को रख के फ्रंट पार्ट की भी कटिंग कर ली है, जैसा आप देख रहे हैं। ये बैक पार्ट हो गया और ये फ्रंट पार्ट हो गया। अब हम फ्रंट पार्ट के निशान लगाएंगे आर्म होल के लिए। तो हल्का सा आधा इंच का और राउंड शेप दे के इसे कट कर लेंगे, क्योंकि फ्रंट पार्ट की आर्म होल बैक पार्ट से थोड़ा कम रहता है। अब आधा इंच का मार्जिन देते हुए कट कर लेंगे शोल्डर्स की तरफ और यहाँ कट कर लेंगे कंधे के लिए। अब हम फ्रंट पार्ट की टक्स के निशान लगाएंगे। तो यहाँ मैंने दस इंच पर टक्स का निशान लगा लिया है और नीचे साढ़े तीन इंच पे और यहाँ फिर दो इंच पे निशान लगा लिया है। इस निशान को सीधा कर लेंगे। ये Princess cut का निशान हम लगा रहे हैं। और यहाँ से दो इंच पे निशान लगा के और ऐसे दो इंच का निशान लगा के इस निशान को सीधा कर लेंगे और टक्स के निशान से मिला देंगे। अब यहाँ से हम आर्म होल के पास ले जाकर हल्का सा राउंड शेप दे के इस निशान को पूरा कर लेंगे और अब इसे हम कट कर लेंगे तो ये हमारा Princess cut हो जाएगा। तो देखिए इसकी कटिंग हो गई है। अब हम गले की कटिंग करेंगे। तो यहाँ हमारी गले की लंबाई होगी तीन इंच और इसे राउंड शेप दे देंगे। आप अपने अनुसार तीन या साढ़े तीन इंच जितना आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं। तो ये हमारा बोट नेक है तो मैंने तीन इंच रखा है और यहाँ मैंने गले की कटिंग भी कर ली है और यहाँ साइड से फिटिंग की भी निशान लगा देंगे और नीचे से हल्का हल्का आधा आधा इंच का मार्जिन देते हुए दोनों तरफ़ से कट कर लेंगे, जैसा आप देख रहे हैं वीडियो में सेम उसी तरह। और प्लीज़ मेरे वीडियो को पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और आपको कहीं भी समझ ना आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। तो यहाँ देख रहे हैं आप, हमारी Princess cut और बोट नेक की कटिंग हो गई है। अब इस अस्तर के कपड़े को हम मेन कपड़े पर रख के कटिंग कर लेंगे, जैसा आप देख रहे हैं। आप चाहे तो मार्क करके भी कटिंग कर सकते हैं या डायरेक्ट रख के भी कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने मेन कपड़े पे भी कटिंग कर लिया है, जैसा आप देख रहे हैं। अब हम इसकी stitching करेंगे तो सबसे पहले अस्तर के कपड़े को और मेन कपड़े को साथ में रख के ज्वाइंट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम नेक बनाएंगे अस्तर के ऊपर कपड़े को रख के आधा आधा इंच का गैप देते हुए स्टिच कर लेंगे। आप जितना चाहते हैं उतना इसकी नेक की लंबाई या चौड़ाई रख सकते हैं। अब हम इसे कट कर लेंगे ताकि ये अच्छे से फोल्ड हो जाते हैं नीचे के तरफ। अब हम इसको पलट देंगे दूसरे तरफ। तो यहाँ मैंने पट्टी यूज नहीं की है, डायरेक्ट इसमें पलट के हम नेक बना लिए हैं। आप चाहें तो इस पर लेस भी कोई लगा सकते हैं, मैचिंग करता हुआ या जो भी हो। आप नेक को पट्टी भी रख के बना सकते हैं, मैंने बस पलट दिया है। तो यहाँ हमारा नेक तैयार हो गया है और अच्छे से फोल्ड करते हुए इसकी stitching कर लेंगे और चारों तरफ से भी स्टिच लगा देंगे, जैसा आप देख रहे हैं। तो सभी के तरफ से हम स्टिच लगा देंगे।
और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। और मेरे चैनल पर जाकर देखें, मैंने बहुत सारे बोट नेक की और नेट डिज़ाइन की बहुत सारी ब्लाउज डिज़ाइन डाले हैं, उसे ज़रूर आप जाकर देखें। और मैं लिंक भी दे दूँगी, उसे आप चेकआउट कर लीजिएगा। तो अब हम साइड के भी जो दो पार्ट है उसे भी ज्वाइंट कर लेंगे। सबसे पहले अस्तर के कपड़े को रख के एक दूसरे पर ज्वाइंट कर लेंगे चारों तरफ, इस तरह से रख के। इसको पलटेंगे नहीं, डायरेक्ट इस पर ज्वाइंट करके जोड़ देना है दोनों को। तो यहाँ चारों तरफ से इसकी सिलाई लगा लेंगे दोनों पार्ट को। और आपको जहाँ भी ना समझ में आए प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और आपको जैसा भी ट्यूटोरियल चाहिए वो भी आप कमेंट कर सकते हैं, किस टाइप का आपको ब्लाउज़ की डिज़ाइन देखना है। तो अब हम इसकी भी स्टिच कर लेंगे चारों तरफ से इसका भी। अब हम दोनों ज्वाइंट कर लेंगे नेक वाले कपड़े में। तो यहाँ देखिए हम लोग नीचे से ज्वाइंट करेंगे दोनों पार्ट को, और ऊपर आर्म होल के तरफ थोड़ा सा कम या ज़्यादा होता है तो उस आर्म होल के अनुसार हम कटिंग करके बराबर कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए यहाँ पूरा हो गया है, बस थोड़ा सा बचा है तो इसे हम आर्म होल को बराबर कर लेंगे अच्छे से कट करके। और इस पर हम दो स्टिच लगाएंगे, दो दो स्टिच लगाना है क्योंकि इससे मजबूती बने रहे। तो यहाँ देखिए स्टिच हो गई है Princess cut की, जैसा आप देख रहे हैं। तो अब हम नीचे पट्टी लगा के ज्वाइंट कर लेंगे। डेढ़ इंच की पट्टी काट के अस्तर के कपड़े को हम लोग इसमें ज्वाइंट कर लेंगे और ऊपर से भी एक स्टिच लगा देंगे ताकि अच्छे अच्छे से नीचे की तरफ ये मुड़ जाता है। और नीचे की तरफ से मोड़ के सिलाई लगा देना है। और आप इसे चाहें तो तुरपाई या जो भी हो, या फिर आप बस स्टिच लगाना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। तो यहाँ हमारी स्टिच पूरी हो गई है। और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आप सबका।